नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अंशुल और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल में टेक्नोलॉजी एंड एजुकेशन ट्यूटोरियल। आज हम बात करेंगे ऑनलाइन टैक्स पेमेंट सिस्टम के बारे में। जैसा कि हमें पता है कि Raipur Municipal Corporation R M C ने रिसेंटली ऑनलाइन टैक्स पेमेंट की सुविधा चालू की है, लेकिन अभी तक बहुत ही कम लोगों ने ऑनलाइन टैक्स पेमेंट दिया है। The problem is that लोगों में जागरूकता की कमी है। सो, इस जागरूकता को बढ़ाने के उद्देश्य से ही हमने छोटा सा एक वीडियो बनाया है जहां पे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि कैसे पेमेंट करना है, कैसे ऑनलाइन टैक्स पेमेंट करना है। आइए शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले आपको गूगल पे क्लिक करना है और गूगल पे जाते ही टाइप करना है R M C Raipur municipal corporation, और आप रायपुर नगर निगम भी टाइप कर सकते हैं। तो जैसे ही आप R M C type करेंगे, फर्स्ट लिंक आएगी Raipur municipal corporation. Click on that button और न्यू विंडो ओपन होगा जहां पे फोर्थ टैब आपको नजर आएगा ऑनलाइन पेमेंट टैक्स का, उस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देखेंगे कि यहाँ पे एक सूचना है जिसमें लिखा हुआ है, क्या आपने विगत भुगतान के बाद नया जल कनेक्शन, भूमि भवन में नवनिर्माण या पुनर्निर्माण किया है? अगर आपने ऐसा किया है so click on yes button और on that condition please contact to your municipal zone office. उस कंडीशन में आपको नगर निगम जाना ही पड़ेगा। अदरवाइज मैक्सिमम केस में ऐसा नहीं होता है। अगर आपने नवनिर्माण नहीं किया है so click on no button और ये आपके सामने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं online property tax payment. इसमें आप देखेंगे ऊपर से नीचे तक स्क्रॉल करने में आपके पास लास्ट ईयर की रिसिप्ट होनी चाहिए जो आपने प्रॉपर्टी टैक्स पेमेंट किया था। और जनरल इंफॉर्मेशन में वार्ड लिस्ट अवेलेबल है। सबसे पहले आप अपना वार्ड और जोन देख लें जो कि रिसिप्ट में अवेलेबल होगा। जिस प्रकार मेरा जोन नंबर सेवन और वार्ड नंबर सत्तावन आता है, स्वामी विवेकानंद वार्ड। इसी प्रकार आप अपना जोन और वार्ड सिलेक्ट कर सकते हैं, मींस देख सकते हैं, जिसकी इंफॉर्मेशन आपको लास्ट ईयर प्रॉपर्टी टैक्स में होगी। चलिए देखते हैं कि लास्ट ईयर प्रॉपर्टी टैक्स की रिसिप्ट कैसी नजर आती है। ये है मेरी प्रॉपर्टी रिसिप्ट। आपके पास भी इस प्रकार की रिसिप्ट होगी जहां पे zone information, Swami Vivekananda ward सत्तावन, यहाँ पे टैक्स पेयर का नाम जो कि हमने ब्लर किया हुआ है। इसके बाद संपत्ति कर, समेकित कर, जल कर, शिक्षा उपकर, सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। और फाइनल सबका योग जो है वो है थ्री सिक्स सेवन जीरो, जो कि मैंने लास्ट ईयर दो हज़ार पंद्रह सोलह में पे किया है और ऐसे ही आपने भी पे किया होगा। तो इसकी एक फोटो जरूर रखें ऑनलाइन फिलअप करते वक्त। अब हम देखते हैं, अब हम डायरेक्टली जाते हैं ऑनलाइन टैक्स पेमेंट के बारे में। आपको जोन के बारे में पता है और वार्ड के बारे में। Pay tax online, click on no button और अब हम ये डिटेल फिलअप करना चालू करते हैं जो कि रिसिप्ट में भी दिया है और आपको पता है। करदाता का नाम, कौन टैक्स पे कर रहा है। Let me type, मुझे टाइप करने दीजिए।
सो करदाता का नाम, इसके बाद पिता या पति का नाम, ये भी मैं टाइप कर रहा हूं। सिमिलरली आप धीरे धीरे सारी डिटेल्स को अच्छे से फिलअप कर सकते हैं। सेल्फ, आप सेल्फ रह रहे हैं या रेंट पे रह रहे हैं, इसे सिलेक्ट करें। Then you click on the mobile number, यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप करना है। जोन सेवन सिलेक्ट किया है, आप अपने हिसाब से जोन और वार्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं। पता, आप डिटेल में अपना पता लिख सकते हैं with your house number, but अभी मैं सिर्फ एक ट्यूटोरियल बना रहा हूं तो मैं शॉर्ट में लिख देता हूं कंकाली पारा रायपुर। इसके बाद आप अपना ईमेल आईडी भी फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको विगत रसीद का विवरण, मतलब लास्ट ईयर दो हज़ार पंद्रह सोलह में आपने जो पेमेंट किया है उस रसीद की डिटेल यहाँ पे as it is fill up करना है। तो आप रसीद को ओपन कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। Let me open the receipt. ये रिसिप्ट में देखिए आप लेफ्ट और राइट, राइट साइड में रसीद बुक क्रमांक और लेफ्ट में रसीद नंबर लिखा हुआ है। एज it is ये इंफॉर्मेशन मैं यहाँ पे फिलअप करता हूँ। अंतिम भुगतान तारीख आप थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार सोलह डाल सकते हैं। दो हज़ार पंद्रह सोलह था तो मार्च तक लास्ट पेमेंट की डेट होती है, सो थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार सोलह और ये लास्ट रिसिप्ट है दो हज़ार पंद्रह सोलह की। यहाँ पे रसीद की छाया प्रति, मतलब आपकी जो पुरानी रसीद है उसकी एक फोटो खींचे और यहाँ पे अपलोड कर दे। सिंपली आप मोबाइल से भी फोटो खींच के अपलोड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने किया है। अब आपको संपत्ति की डिटेल डालना है। संपत्ति कर आप रिसिप्ट चेक कर सकते हैं और रिसिप्ट में इंफॉर्मेशन दी है। संपत्ति कर फोर नाइन्टी नाइन, छूट और योग कुछ नहीं लिखा हुआ है तो मैं फोर नाइन्टी नाइन फिलअप करूंगा। छूट अभी मैं कर देता हूं जीरो, मेरे केस में अवेलेबल नहीं है, तो टोटल होता है फोर नाइन्टी नाइन। इसके बाद आता है समेकित कर। समेकित कर नॉर्मली नगर निगम आपके घर के आसपास जो रोड की सफाई करती है, नालियों की सफाई करती है, स्ट्रीट लाइट मेंटेनेंस, इसके लिए लिया जाता है, जो कि हर साल का फिक्स डाटा है। ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड रुपीज, थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है। सो हम रिसिप्ट में चेक करते हैं, समेकित कर सिक्स हंड्रेड रुपीज लिखा हुआ है तो हमको यहाँ पे सिक्स हंड्रेड टाइप करना है। सामान्य जल कर और अतिरिक्त जल कर नॉर्मल केस में जीरो होते हैं। अगर आपके रिसिप्ट में कुछ दिया है या आप एक्स्ट्रा जल यूज कर रहे हैं तो बात अलग है, अदरवाइज सिंपल जल कर हम चेक करते हैं। टू फोर जीरो जीरो, दो हजार चार सौ हमारे केस में है तो मैं फिलअप करता हूं दो हजार चार सौ। शिक्षा उपकर, नॉर्मली शिक्षा का आपको कर देना ही पड़ता है। ये लिखा हुआ है वन सिक्स सिक्स, तो शिक्षा उपकर हम लिखेंगे वन सिक्स सिक्स। अधिभार होता है, अगर आपने लेट पेमेंट किया है तो कुछ परसेंटेज चार्ज होता है। नॉर्मली मेरे केस में पांच रुपए, तो मैंने पांच रुपए लिख दिया। टोटल होता है थ्री सिक्स सेवन जीरो। अब हम रिसिप्ट से इसे कॉपी कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। थ्री सिक्स सेवन जीरो, ये डाटा अगर सही है तो आप देखेंगे दो हज़ार सोलह सत्रह में आपको कुछ भी टाइप करने की जरूरत नहीं है।
All payments are calculated automatically और फाइनल हमारा योग होता है थ्री एट एट फाइव। इसे बस हमको सत्यापित करके पेमेंट करना है। मैं अभी पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक नहीं करूंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी पेमेंट कर चुका हूं। बट आपको पे नाउ अगर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि इस टाइप का एक नया विंडो ओपन हो जाता है जिसमें वही नॉर्मल ऑप्शन है जो आप हमेशा से electricity bill payment, mobile recharge के लिए यूज करते हुए हैं। Select your payment mode, credit card, debit card और इंटरनेट बैंकिंग के ऑप्शंस अवेलेबल है। जैसा कि आप हमेशा पेमेंट करते हैं, नेट बैंकिंग है तो वो नेट बैंकिंग का साइट ओपन हो जाएगा और आपको यूजर नेम पासवर्ड इंटर करना पड़ेगा। अदरवाइज क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की इंफॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है। इसके बाद आप देखेंगे click pay to final payment, means आप पे बटन पे क्लिक करके फाइनल पेमेंट कर सकते हैं एप्लीकेशन के थ्रू या ऑनलाइन। ये पेमेंट के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। सो आपके पास जो भी है, आपको जो अच्छा लगे। मैं इंटरनेट बैंकिंग को हमेशा प्रेफर करता हूं, so I always pay through internet banking. आइए अब एक डिसएडवांटेज के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। हर चीज तो अच्छी नजर आ रही है, लेकिन यहाँ पे एक डिसएडवांटेज भी है। No option to save your data. आप इसको पढ़ेंगे कि suppose internet connection is disconnected और transaction is failed, then you have to fill up all information again. It usually happens, so this problem should be rectified as soon as possible. This is very important. जैसे कि फर्स्ट टाइम मैंने पेमेंट किया तो अचानक से ऑनलाइन पेमेंट वाला पेज फेल हो गया, तो मुझे फिर से पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन को फिलअप करना पड़ा, जो कि बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है। सो, यहाँ पे बस मैं इतना कहना चाहूंगा नगर निगम से कि आप इस चीज को अपडेट करें ताकि सेव का ऑप्शन हो। सो बिफोर ट्रांजैक्शन हम अपने डाटा को सेव कर सकें, या यूजर नेम और आईडी क्रिएट करने का भी ऑप्शन आ सकता है ताकि हर साल हमारा डाटा वो सेव हो जो बेसिक डाटा है और हम आसानी से पेमेंट कर सकें। अगर इंटरनेट में अचानक से कुछ प्रॉब्लम आ जाए या ट्रांजेक्शन में कुछ प्रॉब्लम आ जाए तो बार बार हमें ये डाटा फिलअप करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। इसके बाद हम देखते हैं सेकंड ऑप्शन पेमेंट का। सेकंड ऑप्शन ये है कि आप अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर पे जाके टाइप कर सकते हैं मोर Raipur, M O R, More Raipur application, जो कि रिसेंटली अभी अभी लॉन्च किया गया है। इस एप्लीकेशन के माध्यम से भी आप ऑनलाइन टैक्स पेमेंट कर सकते हैं प्रॉपर्टी टैक्स के लिए। इसके कुछ स्क्रीनशॉट्स हम देखते हैं। जैसे आप इस एप्लीकेशन को देखेंगे ये विंडो ओपन होगा जहां पे about Raipur, R M C updates and the main option pay property tax है। जैसे ही आप पे प्रॉपर्टी टैक्स पे क्लिक करेंगे, सेम ऑप्शंस जो कि आपको वेबसाइट पे अवेलेबल है अब आपकी एंड्रॉइड की मोबाइल स्क्रीन पे अवेलेबल होगा। मींस उसी प्रकार से जैसा आपने ऑनलाइन सारी इंफॉर्मेशन को फिलअप किया है, यहाँ भी सारी इंफॉर्मेशन को फिलअप कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं।
सो I think आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा होगा। इस वीडियो पे लाइक बटन पे जरूर क्लिक करें and subscribe to my channel. मेरे चैनल में राइट साइड पे सब्सक्रिप्शंस हैं, आप चाहें तो सब्सक्रिप्शंस पे क्लिक कर सकते हैं for more videos. Thank you, thank you so much for watching.